और ये मार्स जी लार्शक कराउंड फूरा करते हुए अपना जैसे राम दोस्तों आज है 16 अपरेल दिन मंगलवार फिट गुलिया ब्लॉक में आपका स्वागत है हमारी पांच प्लो मेंटर की दौट पूरी हो गई है आगे की सारी अक्साइज आपके साथ मिल गया करेंगे उमीद आप हमारे साथ बनी रहेंगे पहले चलान की पहली अक्साइज बहुत बड़ी अशर 20-20 रिपीटिशन के 3 सेट ये दूसरी पीछे का व्यू देखिए और ये तीसरी आपको 20-20 रिपीटिशन के 3 सेट लेने बिना रुके हैं और ये तीसरी इसकी हिससे हमारी कोर मस मजबूत होती है फैट कम होता है बहुत बढ़ी असर बिना रुके बीस-बीस रिपीटेशन के तीन सेट लेने होते हैं दूसरे चलंग की गुलिजाजी की पहली एक्ट साइज बहुत बढ़ी असर यह दूसरी और मित्रों यह आज सुबे का व्यू है देखो आस्मान बिल्कुल साफ नीला नजर आ रहा है तो बहुत ही बैतरीन और जैसा यह मैं आपको पेट दिखाता हूं यहां की घृनरी देखो और इदर वाइट फूल खिले वे हैं कितने प्यारे लग रहे हैं देखो और सामने का व्यू देखो आप और फाउंटेन भी चला दिये देखो यह पेड पत्ते जड़ चुके हैं लेकिन अपनी जो सुंदरता है वो कायम हैं इनके अभी यह हमारे मित्तर संतोस्जी हैं बहुत प्यारे आदमी हमारे जैसे राम वह दोस्ट क्याल है ठीक और यह सर जी ने रस्टी से शुरुवात कर दिये बहुत अच्छे सर बहुत बड़ीया सर बहुत बड़ीया गुलिया जी की स्किक्पिंग बहुत बड़ीया सर साँदार गति पीछ है का दर्खिए ये बहुती सांदार वियो बहुत बढ़ी आशार और ये दूसेज रण की पहली हक्षाइज और ये दूसेज रण की दूसरी और ये सर्जी के स्पाटे या दंड जो भी है तो प्रियमित्र ये हैं देशी दंड जैसा कि आप जानते हैं तीन आसनों का प्रियोग होता है उसमें चतुरंग दंड आसन भुजंग आसन परवत आसन और ये सर्जीक डिप्स बीस बीस के तीन सेट तो प्रियमित्र ये हैं डिप्स इससे चैस्ट की संदार से पाती है और हमारी आम्तियक साई होती है बहुत बड़ी है सर और ये देखो भई दांस हो रहा है और ये नरवाल जी देखो ये अरे एक नंबर अरे क्या वाद है अरे लड़के और यूँ और ये अमारी छे बज़ दस मिंट पर आज बाप्सी होगी है आज अस्टमी है इसलिए थोड़ा जल्दी जा रहे हैं माताराणी आप सभी की मनों कामना प्रून करें ऐसी हमारी दुआएं सब भाईयों के साथ जैसे राम दोस्तों आज का हमारा वर्काउट समाप्त हो चुका है उम्मीद है आप हमारे साथ बनी रहे होंगे और आज 16 अप्रेल है 16 अप्रेल एतिहास एक दिन है 16 अप्रेल ठायरा से तरेपन को मुंबई से थाने तक भारत में पहली रेल चली थी जिसकी दूरी लगव से और सब्सक्राइब परेंगे जिन्ने बाद